हेलो फ्रेंट्स, इलेक्रिक गुरू जी चनल में आपका स्वागत है तब तक इमारा ये कोई भी स्विच काम नहीं करता था आज की इस विडियो में फ्रेंट्स हम इसकी तूवेज स्विच के साथ वाइरिंग करेंगे 2-way switch के साथ wiring इसलिए करेंगे अगर हम इसको remote से अगर off कर देते हैं यह अगर remote से हम on करते हैं तो light on हो गई अगर हम इसको remote से off कर दिया तो light को on करना है तो on नहीं होगा अगर हमारे पास remote नहीं होगा तो इसलिए हम इसकी 2-way switch के साथ wiring करेंगे तो सबसे पहले friends इसकी शीट को खोल लेते हैं ये शीट को खोल लेते हैं शीट के सारे श्कूरू खोल दिये और ये हमारा जो controller है remote control वो अंदर में लगया हुआ है ये adapter लगया हुआ friends तो इसके सारे connection खोल के पहले हम ये जो one way switch है इनको change कर लेते हैं खोल लिया है और ये इसमें remote controller लगया हुआ है तो अब हम इसके switch हैं इनको change कर लेते हैं ये one way switch लगया है इसकी जगह हम ये two way switch लगा देते हैं फटाफट से और फिर आपको connection करके दिखाएंगे इसमें two way switch लगा दी है बोड के अंदर चार वन way switch को निकाल दिया है अब हम इसकी wiring कर लेते हैं ये हमारे two way switch है पहले हम ये जो remote control है इसकी wiring कर लेते हैं इसके अंदर हमको चार switch है ये चार relay लगी हुई है जो relay एक relay है उसके तीन terminal है यानि कि एक switch के तीन terminal है A, B और C B जो terminal है वो common है इन में चारों में B के terminal common है तो हमको क्या करना है B to B एक एक wire connect करने looping कर लेना जो की page के लिए तो हम इसमें पहले ये input page के लिए हमने wire connect किये friends इसमें इसमें हम page connect कर देंगे जो की ये जो loop लगाए है ये सबी जो switch है इसमें सब में सब में चली जाएगी power और इससे हम जो इसका A वाला टर्मिनल है इससे हम switch के साथ connection करेंगे ये जो हमने board के अंदर wiring जो switch लगा है friends पहले हम ये जो switch के अंदर निच्चे वाल टर्मिनल में एक अपस में connect कर देते हैं एक conductor इसके बीच में डाल देते हैं ये वाला तो ये switch के निच्चे वाल टर्मिनल में connect कर दिया और ये जो fuse से जो फेज वाली वायर आई है friends ये हमको इस conductor के साथ connect कर देंगे ताकि सब में power चली जाए तो यहाँ इसको connect कर देना है ये यहाँ connect हो गया और जो इसमें जो input फेज जाएगा friends वाली वायर हम इसी के साथ ये जो conductor है इसी के साथ connect करेंगे ताकि इसमें भी proper continue power रहे तो ये जो वायर है इसको ये ही connect कर लेते हैं इसी conductor के साथ ये वाली वायर हमने यहाँ input फेज में connect करनी है जो की फ्यूज से हमारा जो फेज आया है वो जो two-way switch है उसके निच्चे वाले conductor में हमने connect किया है और उसी से हमने ये रिमोट कंट्रोल के input में जो फेज जाएगा वो वाली वायर कनेक्ट कर दिया है अब इसके बाद friends हमको ये जो रिमोट कंट्रोल है उसकी जो ए ट्रमिनल है ये वाला जो ट्रमिनल है उसमें वायर कनेक्ट कर दिया है ये ये वाले ट्रमिनल में यहां वायर कनेक्ट कर लेंगे ऐसी फिर अगले स्विच का उसके बाद फिर अगला स्विच जो है उसका भी ए वाले ट्रमिनल में वायर कनेक्ट करेंगे फिर ये चार नमबर जो स्विच है इसका भी ए वाले ट्रमिनल में ये हमने जो ये ब्लू कलर की वायर फ्रेंट इसे में हमने लगाई है ये वाली आउट्पूट है इसकी वाइट कलर की वायर है वो इन्पूट है यानि कि जो पावर आएगी और इससे जो ब्लू कलर की जो वायर है उससे आउट्पूट होगी और ये वाली वायर हमको friends जो हमारा टुवे स्वीच है, ये जो टुवे स्वीच है, इसके उप्रवाल टर्मिनल में कनेक्ट करना, जैसे कि हमारady टूब लाइट का स्वीच है, जो इसको टूब लाइट में यूज करेंगे तो ये वाला इसका जो आउटफोट वाली जो blue color की wire connect किया है वो वाली हम उपर वाल टर्मिनल में ये जो तीन टर्मिनल है टो स्विच में इसके उपर वाल टर्मिनल में connect करेंगे ये उपर वाले में यह connect करतेंगे फिर इसके बाद जो अगले वाला भी ऐसी करना है ये उपर वाल ट्रमिनल में इसको भी यहीं कनेक्ट कर देते हैं जो कि हमारा LED पलप का है उसको यहां कनेक्ट करेंगे ये फैन का हो गया फ्रेंड्स ये भी और ये सोकेट वाला ये होगे फ्रेंड्स हमारी इसकी वायरिंग अब हम फ्रेंड्स जो हमारे इसके पॉइंट है जैसे टूबलाइट वाली वायर जो टूबलाइट से जो फेद जाएगा वो वाले वायर यहां connect करेंगे ये एली डिबलाफ वाली यहां फैन वाली यहां और सोकेट वाली यहां तो चली फ्रेंड्स फिर अम इसको बोड को लगा लेते हैं और इसकी वायरिंग करके ओन करके दिखाएंगे पॉइंट वाले connection कर लेते हैं ये टूबलाइट की वायरा जो टूबलाइट से आई है फ उसके बाद ये LED बल्ब की है तो ये वाली इससे आग्ये वाले switch में connect करेंगे ये यहां इसको लगा देते हैं उसके बाद friends ये जो वायर है ये fan की है और जो ये दो वायर है ये इसके जो बोड में fan regulator लगया है friends उसमें उसकी वायर है एक input और एक output है ये वाली वायर हम input बना लेते हैं जो की ये टूबलाइट सुच के center वाले में connect कर देंगे और इसको हम fan regulator वाली जो output है उसको हम fan वाली के साथ यहां connect कर देंगे friends अमारी ये complete wiring friends हो चुकी है अब इसको board को हम लगा के उसके बाद आपको own करके दिखाएंगे ये friends हमने seat को लगा दिया यहां और अब हम इसका fuse लगा देते हैं ये power आ चुकी ये friends इसमें और जैसे friends इसका अभी ये switch सारे off है तो अभी जो हम tube light या LED बल्ब fan कोई भी चीज को अगर own करना होगा तो हमको ये जो remote है उससे हम own कर सकते हैं ये वाले remote से है ये tubalite own हो जाएगा भी और ये वाले LED बल्ब है tubalite को off कर देते हैं friends LED बल्ब और ये ये fan का हमने connection कर दिया है और ये ये जो D है ये socket का ये fan को बंद कर देते हैं LED बल्ब को बंद कर देते हैं friends और ये tubalite हमारी on off इससे होगी और जैसे हमारे पास remote नहीं रहेगा तो हम ये switch से भी own कर सकते friends ये on होगया switch से और ये वाला ये देखे friends ये अभी च्यारों चीज़ अमारी switch से भी काम करेगी और remote से भी जैसे switch off होँगे तो हमारे remote work काम करेगा और switch को own करेंगे उस time अमारे ये switch के दो चलेगा ओके friends आज की वीडियो बसे दिना है अगर हमारी वीडियो आपको अच्छे लगी वीडियो को लाइक करें शेयर करें और चैनल को subscribe करना ना बूले